आप सब मसीही भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम में जय मसीह की। आज मैं फिर से नए वीडियो के साथ आप सभी के बीच में आया हूँ। प्रभु यीशु की दया से जो मुझे आशा है कि आज का वीडियो आप सभी को बहुत ही आशीषमय होगा। तो मेरे प्रियो, आप सब अंत तक वीडियो में बने रहें ताकि आप प्रभु की शिक्षा में आगे बढ़ सकें और आशीष को पा सकें। सो मेरे प्रियो, आज का विषय है कि क्या आप धनी बनना चाहते हो या अनंत जीवन को पाना चाहते हो। इसी विषय पर हम बाइबल के वचन से सीखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा है कि हम कैसे स्वर्ग में पहुंच सकते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कि एक धनवान व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह के पास जाता है और उनसे प्रश्न करके पूछता है कि हे गुरु, अनंत जीवन को पाने के लिए मैं क्या करूं? तब प्रभु यीशु मसीह उस व्यक्ति से कहते हैं कि तुम मुझसे भलाई के विषय में क्यों पूछता है? भला तो यही है कि तू अगर अनंत जीवन यानी स्वर्ग को जाना चाहते हो तो परमेश्वर पिता की आज्ञा को माना करो। तो उस धनी व्यक्ति ने प्रभु यीशु मसीह से पूछा कि कौन सी आज्ञा को माने? तब प्रभु यीशु मसीह उस व्यक्ति से कहे कि हत्या न करना, व्यभिचार न करना, चोरी न करना, झूठी गवाही न देना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना और अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना। ये सारी आज्ञाओं तो प्रभु यीशु मसीह ने उस व्यक्ति को मानने के लिए कहे तो उस व्यक्ति ने यीशु मसीह से कहा कि यह सब आज्ञाओं को मैं मानता आया हूँ, अब मुझ में किस बात की कमी है? तब प्रभु यीशु मसीह उससे कहे कि अगर तुम सिद्ध होना चाहते हो तो अपना सारा संपत्ति को बेच करके कंगालों को दे दो, तो तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर तुम मेरे पीछे हो लो। सो दोस्तों, आप सब जानते हैं कि वह जवान क्या किया। वह जवान चुपके से प्रभु यीशु मसीह के पास से उदास होकर के चला गया। और ये कहानी आप मत्ती रचित सुसमाचार अध्याय उन्नीस के सोलह पद से तैतीस पद को आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा कि किस तरह से वो जवान प्रभु यीशु मसीह को छोड़ करके चला गया। सो दोस्तों, उस जवान को स्वर्ग से ज्यादा अपनी धन संपत्ति पर भरोसा था और वो धन को खोना नहीं चाहता था।
इसीलिए वो यीशु मसीह के पास से चला गया। आज बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने धन पर ज़्यादा भरोसा रखते हैं और प्रभु से नहीं डरते। वो सोचते हैं कि हमारे पास पैसा यानी धन संपत्ति है तो हम कुछ भी कर सकते हैं और हमें कौन कुछ कर सकता है, परंतु वो नहीं समझ पाते कि ये धन और संपत्ति सब दिन काम नहीं आएंगे, वो एक दिन सब छोड़ के चले जाना है। जैसा कि हम लुका रचित सुसमाचार 16 अध्याय के 19 पद से 31 पद में हम पाते हैं कि कैसे एक धनी व्यक्ति रोज भोज करता था और भोग विलास में हमेशा लगा रहता था, और उसी के देवरी के पास यानी दरवाजा के पास एक लाजर नाम के कंगाल व्यक्ति रहता था जो घावों से भरा था, रोज उसकी डेवरी पर छोड़ दिया जाता था। और उस धनवान के मेज पर के जो भी जूठा बचता था वो खाकर के अपना पेट भरा करता था। और एक दिन ऐसा हुआ कि वो कंगाल मर गया, जैसा कि हम लूका 16 के 22 पदों में देखते हैं। सो उसको स्वर्गदूत स्वर्ग को ले जाते हैं और पिता अब्राहम के गोद में खेलता रहता है। और कुछ दिनों के बाद वो धनी व्यक्ति भी मर जाता है और वो नरक के में चला जाता है और वो वहां तड़पते रहता है। तो वो लाजर को देखता है कि वह स्वर्ग में आनंद के साथ खेल रहा है। सो वो लाजर को पुकार कर बुलाता है कि वो उसको थोड़ा पानी भी चुसा दे। परंतु हम पद 25 में देखते हैं कि पिता अब्राहम कहते हैं कि हे पुत्र, स्मरण कर कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ले चुका है और वैसे ही लाजर बुरी वस्तुएं, परंतु अब वह यहाँ शांति पा रहा है, तू तड़प रहा है। और यह भी बातों को कहते हैं कि तुम्हारे और इसमें बहुत बड़ा गड्ढा ठहराया गया है, जो यहाँ से तुम्हारे पास जाना चाहे वह नहीं जा सके और जो वहाँ से यहाँ नहीं आ सके। ये बातों को सुनकर वे धनी व्यक्ति कहता है कि आप लाजर को मेरे घर को भेजें ताकि मेरे और सब भाई और परिवार यहाँ को यानी नरक को आने से बच सके। तब अब्राहम पिता कहते हैं कि उसको पर कोई विश्वास नहीं करेगा। वहाँ पर मूसा और भविष्यद्वक्ताओं को नहीं सुनते हैं तो यदि कोई मरे हुए वहाँ पे जाए जी उठ करके तो उसको वो कैसे सुनेंगे और कैसे मानेंगे। तब मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ हम आज देखते हैं कहानी में जो, जो दो धनी व्यक्ति के बारे में। एक धनी व्यक्ति जो है यीशु मसीह के पास सारे धन को बेच के कंगाल को बांटने के बारे में सुनता है तो वो है जे वापस रिटर्न होकर के लौट जाता है और उदास होकर लौटता है। उसे लगता है कि मैं कैसे इसे इतना मेहनत करके इसे रखा हूँ दे दूँ।
और दूसरे व्यक्ति को, धनवान व्यक्ति को बारे में देखते हैं कि वो है जो रोज है जो भोग विलास में रहता है, रोज उसके यहाँ पार्टी होता है, रोज उसके यहाँ भोज होता है, और वो एक दिन मरता है तो वो नरक को जाता है। और उसी के ड्योढ़ी के पास एक कंगाल है, एक बेचारा घाव से पड़ा हुआ एक गरीब व्यक्ति है, वो है मरता है तो अब्राहम के गोद में जाता है और उसे पता चलता है कि मैंने क्या गलती किया सो मैं यहाँ हूँ, और इसने क्या सही किया जो अब्राहम के गोद में है। सो मेरे प्रिय दोस्तों, आज हम आशा करते हैं कि आज का जो वीडियो है उस वीडियो से परमेश्वर के वचन से आज आप आशीषित हुए होंगे। प्रभु आपसे बातचीत करे और हर गुप्त भेदों को आप पे प्रकट करे। तो मैं आप सबको अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद करता हूं और प्रभु से यही प्रार्थना करता हूं कि प्रभु को इस वचन से आप सबको ढेर सारे आशीष दे और बहुतायत से पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से भर दे। तो आप सबको मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सबको जय मसीह की, गॉड ब्लेस यू।